नमस्कार, गुड इविनिंग, RD Talkies के ये आज के स्पेशल प्रोग्राम में आपका स्वागत है आप तो जानते हैं कि RD Talkies के डिस्कोवरिंग पंचम सेरिस के अंडर हमने काफी सारे प्रोग्राम किये जैसे पंचम किशोरदा, पंचम रफी सहाब, पंचम मुकेश जी, पंचम आमित कुमार लेकिन इन मेंस्ट्रिम गायकों के अलावा पंचम दा के साथ कई गायकों ने बहुत ही अच्छे गीत दिये है तो हमने सोचा क्यों न उन पर फोकस किया जाए तो उनके कुछ जाने, कुछ अंजाने, ऐसे गीत हम आज आज आपकी सामने पेश करेंगे और ये चार कलाकर है भुपिंदर सिंग जो पंचम दा के करीबी दोस्त शैलेंदर सिंग, उन्होंने में काफी काम किया पंचम दा के साथ सुरेश वाड करजी और एसपी बाला सुब्रमिन और ये चो पहला गाना है ये दरसल पंचम दा ने बेंगोली में गाया था और जिन लोग को पता है कि पंचम मैजिक पुने हम 2000 से वो प्रोग्राम में जाते रहे हैं तो पहले ही ये गाना वहां पर हर बार बेंगोली वर्जन बचता था लेकिन ये हिंदे में कब आया तो 1993 में एक फिल्म आया थी आजा मेरी जान और पंचम दा ने इस पी दा को बुलाया चन्ने से गाने के लिए तो उन्होंने जब गाना सुना तो कहा ये तो मैं गाने सकता तो उन्होंने कहा नहीं ये आप ही गा सकते और इसलिए मैं आपको इतने दूर से बुलाया है तो ये बहुत ही बहुत ही बढ़िया बहुत ही अलग गाना आपके हमने पेश करेंगे दत्ता चेक करेंगे दत्ता करेंगे दत्ता करेंगे दत्ता जुदा नहोंगे दिल ना माने जाने तू है कहाँ है आजा आजा मेरी जान कहा था तूने सनम जुदा नहोंगे हम दिल ना माने जाने तू है कहाँ है आजा आजा मेरी जान कहा था तूने सनम जुदा नहोंगे हम दिल ना माने जाने तू है कहाँ आया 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 वाहों में तेरी जिंदगी मेरी ओ मेरे साथी छोड़के तुझे जाऊंगा कहां तू है वा मैं हूँ वहां आजा आजा मेरी जाआए ना कर ऐसे सितम कसम तेरी कसम दिल ना माने जाने तुझे कहां आया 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 आय जहां मैं हुआ, आजा, आजा मेरी जान, ना कर ऐसे सितम, कसम तेरी कसम, दिल ना माने जाने तु है कहा, ए आजा, आजा मेरी जान, कहा था तुने सनम, जुदा ना हो गया हुआ, दिल ना माने जाने तु है कहा, आजा, ए आजा, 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 हुआ् तेंकिध। एक वाह, क्या जोरदार प्रोग्राम की शुरुदा, दिद्ता, वेरी नाइस, मज़े आ गया, यह बहुत बढ़िया, बहुत इफिगल obligation लेकिन एस पी बाल सुब्रामनियम जी को उन्होंने पंचम्दा ने बोला था इस फिल्म के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं अगला गाना जो है वो है फिल्म सनी से जो धर्मिंदर सनी देवल उनकी फिल्म थी इसमें सुरेश वाड़कर जी के कुछ गाने है और शायद इसी फिल्म के लिए वो एक किसा था कि एक समी क्लासिकल गाना था तो पंचम्दा ने सुरेश वाड़कर जी को ये गाना देने का फैसला किया लेकिन प्रोडूसर का फोन आया कि आप किसी और किसी और सिंगर का नाम दिया था उनसे गवाई है पंचम्दा ने कहां नहीं ये तो सुरेश वाड़कर जी ही गाएंगे अगर आपको नहीं चलिए तो ये फिल्म मैं छोड़ देता हूँ इतना वो confidence और सुरेश वाड़कर जी का उनकी जो आवाज है उसका टिमबर है वो बहुत ही अलग स्वीट भी है बहुत खर्ज भी है उसमें बहुत मज़ा आदा है और इस फिल्म के गीत जो है वो बक्षी साब ने लिखे है जैसे इस फिल्म का एक बहुत ही पॉपलर गीत रिक्वेस करता हूं आपके सामने पेश करें कि और क्या एहदे वफा होते हैं होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं लोग मिलते हैं जुदा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं बात निकली थी इस जमाने की जिसको आदत है भूल जाने की आप क्यूं हमसे खफा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं कब भी छड़ जाए हम सफर ही तो है कब बदल जाए एक नजर ही तो है जान ओ दिल जान ओ दिल फिदा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं जब रूला लेते हैं जीवर के हमें जब सता लेते हैं जीवर के हमें तब कभी खुश वो जरा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं लोग मिलते हैं जुदा होते हैं और क्या एहदे वफा होते हैं वाह क्या वाद है राज बहुत बहुत बढ़िया बहुत मज़ा आ गया तो आपने एस पी बी का पहला गाना सुना फिर ये सुरेश वाड़करजी का गाना सुना तीसरा गाना हम आपके सामने पेश करते हैं शैलंदर सिंग 1973 में जब बॉबी फिल्म आई थी और रशीर कपूर ने फिल्म इंडिस्टर में कदम रखा था तो उनके गाने बहुत हीट हुए थे 1974 में जब उनकी दूसरी फिल्म जिसका नाम था जहरला इंसान उसका मेजिक पंचमदा का था और वो चाहते थे कि सारे गाने शैलंदर सिंग गाए लेकिन पंचमदा जैसे कि उस फिल्म का गाना जो बहुत-बहुत कल्ट सौंग वह हंसीनी तो पंचमदा चाहते थे वो किशोर कुमार ही गाए तो उन्होंने वो गाया लेकिन इस फिल्म में एक और गाना था जो मुझे परसनली बहुत पसंद है कि यो बहुत-बहुती मेलोडियस है बहुत स्वीट मेलोडी है मजरू साब की लिरिक्स है तो इसकी मैं आपको एक जलक सुनाता हूँ मेरे दिल से ये नैन मिले रहने दो जानिमन मेरे दिल से ये नैन मिले रहने दो जानिमन के दो गड़ी बहल जाता है दिल इसमें पूरा म्यूजिक रुख जाता है रिदम और उसे दीवाना उसमें वो एंट करते हैं इतना ब्यूटिफुल है और जैसे उसके अंदरे का भी ट्यून आपको बदाता हूँ इनके बीना यहां वहां कैसे फिरू उल्जन का मारा पैरो तले जैसे कोई रखता चले जलता अंगारा हो दुख मेरा ये जाने हो या जाने मेरा हाल ये वीराना मेरे दिल से ये नैं वाह बहुत ही मेलोडियस गाना स्विट मेलोडी उस फिल्म की तो चलिए अगला गाना आपको सुनाते हैं इस गाने में देखिए बहुत ही ब्यूटिफल गाना ये भी होगा तुमसे पैरा कौन हम हाली में एक मुवी देख रहे थे अब नए फिल्म है और टाइटल से आप समझ गया होंगे फिल्म में मेरी प्यारी बिंदू ये गाना भी यूज किया है पंचमदा का मैं आपको बदा दाओं की नए फिल्मों में भी किस तरह उनकी गाने यूज होते हैं उस फिल्म में सीन है कि हीरोई की शादी हो चुकी उसकी चोटी बेटी है और ये हिरो उनसे मिलने आता है एंड में तो वो अपनी बेटी को आवाज देती है कांची तो वो हिरो जो आईशुवान खराना वो कहते हैं कि कांची यानि होगा तुमसे पहरा कौन लेकिन उस गाने में तो उनका नाम कांचन है इस तरह से गाना भ पूरे गाने का ट्रेन वाला जो फिलिंग है वो पंचम्दा ने इस तरह क्रियेटिविटी यूज करके किया था और जैसे इसमें आप देखेंगे पंचम्दा की काफी गानों में आपने देखा होगा उनका M1 जो मुजिक मुख्टे से हम पले अंतिर कितब जाते बहुत श इंजिन के पास अदमीनी जी बैठी हुए है और रिशिकपूर है लास्ट डिबे के ओबर बहुत ही ब्यूटिफुल हो पूरा फोटोग्राफी हेलिकॉप्टर शुटिंग तो चलिए ये गाना आपके सामने में पेश करने कोशिश करता हूं अरे होगा तुमसे प्यारा कौन हमको दो तुमसे है फेकंचन फेकंचन प्यार अरे होगा तुमसे प्यारा कौन हमको तो तुमसे है फेकंचन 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 फ्यार उचे घर वाली हो या गलियों की दानी कोई हो तुम रहती हो कहीं ओ उचे घर वाली हो या गलियों की दानी कोई हो तुम रहती हो कहीं तुम से बढ़के यारा कौन हमको तो तुम से है हे कांची अर हे कांची तो प्यार ओ देखो इन आखों में ये सूरत है किसकी ओ इक नजर तो देखो कम से कम देखो इन आखों में ये सूरत है किसकी ओ इक नजर तो देखो कम से कम आखिर है हमारा कम हमको तो तुम से है हे कांची अर हे कांची ओ प्यार कर दो देखो हो कहते हो के जाओ लेकिन बत लाओ हो जाए भी तो जाए हम कहाँ हो कहते हो के जाओ लेकिन बत लाओ हो जाए भी तो जाए हम कहाँ ऐसा दिल का मारा कौन हमको तो तुमसे है एक कांची अरे बाबा हे कांची वो प्यार अरे होगा तुमसे प्यारा कौन हमको तो तुमसे है एक कांची अरे हे कांची वो प्यार मुझे गाने में बहुत मज़ा है आशा है कि आप लोगों को भी आया होगा एक अगला गाना एक तमिल फिल्म आये थी जिसका नाम था शुब लेखा और उस फिल्म पे एक हिंदी फिल्म बनी ती जिसका नाम था शुब कामना अब इसमें राकेश रोशन जी थे और रतियक न सामने पेश करेंगे लेकिन एक और गाना उस फिल्म में था देखिए मेलोडी कैसी है कि बागों में खीले है कैसे कैसे फुलवा भुल भुल क्यों नहीं गाए इस तरह से स्पी भी बोलते हैं और देखिए अंजान सामने लिखा है और उसका रिस्पॉंस जो है आशा जी का गाना जो चाहे वो होटो पे न आए बुल बुल कैसे गाए वो इतना बड़िया इनो मेलोडियोस गाना है शायद आपने नहीं सुना होगा लेकिन इसी फिल्म का एक और गाना है अगें फैंटस्टिक मेलोडी आइम शूर आप एंजॉय करेंगे राज इस दिल ने सोचा है जो सच वो ही हो जाए तो इस दिल ने सोचा है जो सच वो ही हो जाए तो इस दिल ने सोचा है तो सच वो ही हो जाए तो उड़े ते है उड़े ते प्यार के पंजी मिलके कहीं खो जाए ओ ला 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 इस दिल ने सोचा है जो इस दिल ने सोचा है जो कहा वज्य चंदा कहाँ एककंवली ली कि दूरी मैं मिटाओं ला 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 इस दिल ने सोचा है जो सच वह हो जाए तो इस दिल ने सोचा है जो मन मंदिर में दीप जलाए पूजा के फूल चड़ाए शाम सिंदूरी सपुने से उसकी मांग को आरे भर जाए इस दिल ने सोचा है जो सच वह हो जाए तो इस दिल ने सोचा है जो सच वह हो जाए तो इस दिल ने सोचा है जो सच वह हो जाए तो इस दिल ने सोचा है जो इस दिल नाम था गुरुदेव यह फिल्म विनोद महराजी ने प्रडूस की दिल उनफोर्चनेटली उनकी देत होगी तो यह फिल्म किसी और ने कंपलिट की जिसमें अनिल कपूर और रशी कपूरतेर श्रीदेवी का डबल रोल था उसका एक गाना दो बहुत हीट हुआ था जैपुर से निकली गाड़ी दिल्ली चले लेकिन उस फिल्म में एक और गाना है जो मुझे और राज को दो बहुत पसंद है लेकिन उसका ट्रैक नहीं मिलता तो हमारे दोज जो है डॉक्टर संजे सोना और उनको बोलना बढ़ेगा गिटार के साथ हम कुछ करते हैं जैसे वो गाना है सुना होगा आपने शाइद बुसेल्स में इसकी शूटिंग हुई थी तो ये गाना टीवे पे भी बहुत आता था खैर अगला गाना आपके सामने पेश करते हैं अर्ली नाइनिटीज की एक फिल्म बहुत ही अच्छ फिल्म जाकिश रॉब और अमरिशपूरी गर्दिश उस फिल्म के भी काफी गाने जैसे आश्र जी का गाना है रंग रंगेली, छैल छबली लेकिन शायद ये सबसे जाद हिट गाना जो है जो SPV ने गाया था हम ना समझे थे और जब हम प्राक्टिस कर रहे थे तो हम उसके अंतरे के लब्स देख रहे थे और सोचा एक इतकार को होना है तो जावेद साब इतनी simplicity में उन्होंने इतना sentimental ये गाना लिखा है और बहुत ही बढ़िया गाना है तो आप तो जानते हैं इस गाने को तो मैं दत्ता को request करता हूँ आपकी सामने पेश करें हम न समझे थे बात इतनी सी खाब शीशे के दुनिया पत्थर के हम न समझे थे बात इतनी सी खाब शीशे के दुनिया पत्थर के हम न समझे थे बात इतनी सी वारुजू हमने की तो घंपाई वारुजू हमने की तो घंपाई रोशनी इसा लाई थी साए साए गहरे थे रोशनी हलकी हम न समझे थे बात इतनी सी खाब शीशे के दुनिया पत्थर के हमने समझे थे बात इतनी सी सिर्फ वीरानी सिर्फ तनहाई सिर्फ वीरानी सिर्फ तनहाई जिन्दगी हमको ये कहा लाई खो गए हमसे राह वंजुकी हम न समझे थे बात इतनी सी खाब शीशे के दुनिया पत्थर के हमने समझे थे बात इतनी सी क्या कोई बेचे क्या कोई बाते अपने दामन में सिर्फ है काटे और दुकाने हैं सिर्फ पूलों की हम न समझे थे बात इतनी सी खाब शीशे के दुनिया पत्थर के हमने समझे थे बात इतनी सी तेंक यू तेंक यू यू बात यू यह डिस्कोरिंग पंचम क्या है राइट पंचमदा का म्यूजिक जिसे हम यह डिफेरेंट कलर्स आपको आज दिखा रहे हैं तो यह डिस्कोरिंग जिसे जावद साब कहते हैं कि हम पंचमदा की तरफ जा रहे हैं अब तद पहूंचे है नहीं होते हैं और हम सब के साथ सूर है जो हमारी जरुनीEl शुरू है अमिताप से विए ए कि हम अमिताप के फैन बने फीर अमिताप की गाने गुन-गुना न लगे तो पता चला ये किशोरदा की गाने हमें ज्ञाली पसंद है फिर पदा चला यह पंचमदागा मिज्जिक है तो पंचमदा हमें बहुत पसंद आने लगे साथ में आशा जी है लता जी है और रफी साहब है और गुलजार साहब यह तो हमारे साथ सूरेवट इन सूरों के अलावा हमने सोचा यह एक्स्प्लोर किया इसलिए आज का यह स्पेशल प्रोग्राम फोकुसिंग अन बुपेंदर सिंग, शैलेंदर सिंग, सुरेश वाड़कर जी और SPB और इस जर्नी में हमको बहुत लोगों से सिखने को मिलता है जैसे पंचम मैजिक के प्रोग्राम सो, पंचम क्रेशन है, मादव जी का पंचम तंत्र है, यूफोनी है, बैंगलोर का और पंचम पागल्स है, गाटकोपुर का ग्रूप और इतने सारे मिजिशियन्स और पंचम के ग्रूप है, तो बहुत सिखने को मिलता है उनसे किस तरह से पंचम दाने इनोशन किया और वो बहुत मज़ा आदा है, मतलब जब आप उस पीछे का बैग्राउंड और उसके थाट प्रोसेस, क्या नयापन है उसमें, जो सोंज में आता है, तो गाने का मज़ा दुगना हो जाता है, तो चलिए इसके साथ अगला गाना आपके सामने, मैं पेश करने कुशिश करता हूँ, फिल्म थी खेल खेल में, अब ये फिल्म बहुत ही हिट फिल्म थी, इसके उपर एक खिलाड़ी फिल्म बनी थी, और खेल खेल में बहुत सारे ड्वेट से वो सारे किशोरदाने लेकिन एक सोलो सॉंग था जो शलेनर सिंग ने गाया था, वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ, हमने तुम को देखा, तुमने हम को देखा ऐसे, हमने तुम को देखा, तुमने हम को देखा ऐसे, हम तुम सनम सातो जनम मिलते रहे हो जैसे, हमने तुम को देखा, तुमने हम को देखा ऐसे, हम तुम सनम सातो जनम मिलते रहे हो जैसे, आखों का रह रहे के मिलना मिलके जुक जाना, कर देती हैं यही अदाएं दिल को दिवाना, हुआ यू सामना पड़ा दिल ठामना, हुआ यू सामना पड़ा दिल ठामना, हुआ हमने तुम को देखा, तुमने हम को देखा ऐसे, हम तुम सनम सातो जनम मिलते रहे हो जैसे, हम तुम सनम सातो जनम मिलते रहे हो जैसे, बस्ते बस्ते बस जाएगी इस दिल की बस्ती, तब ही जीवन में आएगी प्यार भरी मस्ती, बस्ते बस्ते बस जाएगी इस दिल की बस्ती, तब ही जीवन में आएगी प्यार भरी मस्ती, हमारी दास्ता कहेगा ये जहाओ, हमने तुम को देखा, हम तुम सनम साथadenum मिलते रखें हो जाएसे हम तुम को देखा हम तुम सनम ला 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 कर देखा तुम ने हम लाला, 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 बहुत बढ़िया गाना, बहुत ही मेलोडियस, स्टेज पे रिष्रिकपुर, ये फिर्म तो बहुत हीट हुई थी, यूद्फुलनेस के लिए और उसके गाने, पंचम्दा के, चलिए अगला गाना, एक फिल्म आये थी, 80's में, ये तो कमाल हो गया, शायद आपको याद हो, मैंने देखी थी, मुझे अभी भी याद है, कमल असन का डबल रोल था उसमें, और सारे गाने, SPB ने गाये थे, और ये गाना जो है, इसका आप ट्रैक सुनिए, उसका म्यूजिक सुनिए, उसकी मेलो जब शुरू हो, तो आपको किसी 90's के गाने की याद आजाए, लेकिन वो बाद में आया है, ये पंचमदा का ओरिजनल है, इतना ही दान में रखी है, क्योंकि शुरू के नोट्स जैसे के विए से, खैर, वो भी पंचमभक्त है, जिन्होंने उसकिया, इसले वो ठीक है, तो ये गाना, इस फिल्म में के और भी गाने थे, जैसे एक टाइटल सॉंग था, और ये सारे बख्षी सापने लिखे हैं, कि ये तो ये तो कमाल हो गया, एक आशिक का इश्क में क्या हाल हो गया, वो एक टाइटल सॉंग था, लेकिन ये गाना एक वाल्ज रिदम पे है, हम तुम हम दो राहे हम तुम हम दो पंची हम तुम हम दो राहे हम तुम हम दो पंची प्रेमी हमारा नाम है हम तुम हम दो राहे हम तुम हम दो पंची प्रेमी नवारा नाव है We are to lover We are to lover चाते हैं बादल शिप्ता है सूरज चान निकलता है सारा जमाना देखो हमारे साथ चलता है चाते हैं बादल शिप्ता है सूरज चान निकलता है सारा जमाना देखो हमारे साथ चलता है क्या है सुबह क्या शाम है हम तुम हम दो राही हम तुम हम दो पंची प्रेमी हमारा नाम है We are to lover We are to lover खोए रहे हम दिन भर तुम्हारी प्यार की बातों में जागे रहे हम आए न हम को नींधि रातों में ये प्यार का अन्जाव है हम तुम हम दो राही हम तुम हम दो पंची प्रेमी हमारा नाम है We are to lover We are to lover जाए बातों में दूसरे के सपनों में ढूंडे हम इन बहारों को एक दूसरे के आँखों से देखें हम सब नजारों को दूसरे के सपनों में ढूंडे हम इन बहारों को एक दूसरे के आँखों से देखें हम सब नजारों को हम पे ये इल जाओ है हम तुम हम दो राहे हम तुम हम दो पंची प्रेमी हमारा नाम है वी आर तू लवर, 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 वी आर तू सब्सक्राइब करें लिखना मुझे नहीं लगता है उनकी जैसा कोई कर सकता है मैं हमेशे वो एक्जाम्पल देता हूँ बक्षी साब का कि ना खिड की ना जरोका मिलते ही मगर मौका दे जाऊंगा मैं धोका सब देखते रह जाएंगे बनके हवा का जोका मैं निकल जाऊंगा कि द्यावनन की फिल्म का गाना अमेजिंग चलिए अगला गाना अगला गाना है फिल्म सागर से सागर के गीत जावित अक्तर साब ने लिखे थे उसमें कमल असन के लिए आप तो जानते हैं काफी सारे गाने हैं जैसे ओमारिया यह गाना तो अपने सुना ही होगा जो SPB और अश्रजी ने गाया है लेकिन उसमें एक सोलो सौंग का और सच मेरे यार है और इस गाने के बारे में क्या कहें जब हम कॉलेज में थे तो यह गाने का एक स्पेसिफिक अपनी तो हार है, तो ये सारे वस्टेल वालों के दिल की करिब थी हूँ, तो बहुत ही उसमें क्या कहें, मेलोडी तो हाई बट जो इमोशन्स है, तो मैं दत्त से रिक्वेस्ट करता हूँ, कि ये गाना आपके सामने पेश करें. कर दो. कि यह विजस्ट टेक्निकल टिकल्टी पांच दो मिनिट यह मेरा बहुत फेवरेट गाना है मैं हमेशा गाते रहता हूं जबी में लाइप शो करता हूं या रिकॉर्डिंग करता हूं तो सच मेरे यार है बस वही प्यार है जिसके बदल में कोई तो प्यार दे बाकी बेकार है यार मेरे ओ यार मेरे सच मेरे यार है जिसके बदल में कोई तो प्यार दे बाकी बेकार है यार मेरे ओ यार मेरे अंग झाल झाल जिस हाथ में एक हाथ है उस हाथ की क्या बात है क्या फासले क्या मनजिले एक हमसफर गर साथ है जिसके किसमत कोई यू सवार दे वो ही दिलतार है यार मेदे ओ यार मेदे यू मेदे लिए य। जूमें जमीन जूमें गगन तेरे लिए होके मगन खिलते रहे सपने तेरे महका रहे दिल का चमन जिन्दगी तुझको ऐसी बाहार दे दिल की पुकार है यार मेरे ओ यार मेरे करें जुझको एक जुझके काम तेरे लिए होके काम करें का लिए होके मान सुनते थे हम ये जिन्दगी गम और खुशी कामिल है हमको मगर आया नजर ये जिन्दगी वो खेल है कोई सब जीते कब कोई हार दे अपनी तो हार है यार मेरे आयार मेरे सच मेरे यार है बस वही प्यार है जिसके बदले में कोई तो प्यार दे बात की बेकार है यार मेरे आयार मेरे क्या बात है मज़ा आ गया है आशाय कि आप लोग भी ये प्रोग्राम पसंद कर रहे होंगे ये ये बहुत ही अच्छे रेयर जाने अंजाने गाने आप मैंने कुछ पंचम ग्रुप्स की बात की ती उसमें मैं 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 इंशन करना भूल गया अद्बुत पंचम फांडिशन हमारे दोस्त इमानशु जी कौस्तुब जी रंकुछ दादा बहुत सारे लोग बहुत हम से सिखते हैं पंचमदा की मिजिक के बारे में चले अगला एक गाना आपक जिसे एक गाना है फिल्म थी जनम से पहले आपने शायद सुनी नहीं होगी एक नक्षलाल पुरी सहाब की घजल थी उनका ये गीत पंचमदा का मियूजिक है और ये गाना मैं आपको जस्त थोड़ा गुनगुना दाहूं लेकिन अगर आप बाद में उसको सुनेंगे ये तो आपको पता चलेगा कि हम अमित कुमार को भी इतना चाहते हैं उनकी इतनी भरदार आवाज उस वक्त की वो शुरुवत करते गाने की बाद में सुरश्वारकर जी के मिठी आवाज उसमें आती है तो ये गाना इतनी अच्छी मेलडी है और शब्द है मैं आपको क्विक है तू की रन है के कली है के सबा है क्या है कोई जनकार है नगमा है सदा है क्या है तेरी आखों में कई रंग झलकते देखें तेरी आखों में कई रंग झलकते देखें सादगी है के जिज़क है के हया है क्या है कोई जनकार है नगमा है सदा है क्या है इतनी ब्यूटिबल मेलोडी जस फिल्म हिट ने हुई इसलिए ये गाना लोगों के पास नहीं आए और हमारी यह कोशिश रहती है कि ये रेर जेम्स आप तक पहुंचाएं तो चलिए अगला गाना जो है जो शैलेंदर सिंग और भूपेंदर जी ने गाया है फिल्म मासुम से ये जो गजल है देखिए इस गाने का हम हमारे मिजिक टीचर श्री शेष प्राटकरजी इस गाने के बारे में बता रहे थे कि देखिए गाना शायद राग यमन में है लेकिन इसका शुरुत में जो आलाथ है वो उस राक का नहीं है तो ये सारे एक्स्परिमेंट पंचम्दा करते थे तो चलिए सुनते हैं हुजोर इसका दर्भे ना इतरा के चलिए खुले आम आ चलना लहरा के चलिए हुजोर इसका दर्भे ना इतरा के चलिए कोई मन्चला गर पकड लेगा चलिए हाँ कोई मन चला अगर पकड़ लेगा चल जरा सोचिये आप क्या की जियेगा लगा दे अगर बढ़ के जुल्फों में कलिया लगा दे अगर बढ़ के जुल्फों में कलिया तो क्या अपनी जुल्फे जटक दीजियेगा हुजूर इसक दर्वे ना इतरा की चलिये तुले आमा चलना लहरा की चलिये हुजूर इसक दर्वे ना इतरा की चलिये बहुत खूब सूरत है हर बात लेकिन बहुत खूब सूरत है हर बात लेकिन अगर दिल भी होता तो क्या बात होती लिखी जात फिर दास्ताने महबत लिखी जात फिर दास्ताने महबत एक अपसाने जैसी मुलाकात होती हुजूर इस कदर भी ना इतरा के चलिये खुले आम आ चलना लहरा के चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतरा के चलिये खुले आम आ चलना लहरा के चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतरा के चलिये तो इस तरह भूपेंदर सिंग जी और सुरेश्वाडकर जी बहुत सारे गाने आपको क्या बता हूँ जैसे एक फिल्म आई थी ना इंटीनेटीज में डकैद सन्य देवल साथ की उसमें गाना था किस कारन नईया डोली ये आशा जी और सुरेश्वाडकर जी का गाना है फिर शौकिन फिल्म थी मितुन्दा की उसमें गाना था वही चल मेरे दिल खुशी जिसमें दी है मुझे प्यार की जिन्दगी जिसने दी है ला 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 वह कार ड्राइव कर रहा है और मस्ती में गा रहा है और अंदर बाहर का भी एक टैटल संग था अंदर बाहर बाहर अंदर हम है जवा जल्बे तो इस ताविसे बहुत सारे गाने हैं लेकिन एक बहुत इए आइकोनिक फिल्म परिंदा इस फिल्म का एक सुरेश्वाडकर ज तुम से मिलके ऐसा लगा तुम से मिलके अर्मा हुए पूरे दिल के तुमसे मिलके ऐसा लगा तुमसे मिलके अर्मा हुए पुरे दिल के है मेरी जाने वफा तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान है साथ तेरे रहेंगे सदा तुमसे न होंगे जुदा तुमसे मिलके ऐसा लगा तुमसे मिलके अर्मा हुए पुरे दिल के जाने वफा तुमसे मिलके यहाँ तुमसे मिलके अर्मा तुमसे मिलके अर्मा है मेरे सनम तेरी कसम छोड़ेंगे अभुया ये हाँ ये जिन्दगी गुजरेगी अभु हम दम तुम्हारे ही साथ अपना ये वादा रहा तुमसे न होगे जुदा तुमसे मिलकी ऐसा लगा तुमसे मिलकी अर्मा हुए तुरे दिल के ऐ मेरी जाने वफा तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान है साथ तेरे रहेंगे सदा तुमसे न होगे जुदा तुमसे मिलकी ऐसा लगा तुमसे मिलकी अर्मा हुए तुरे दिल के तुमसे मिलकी तुमसे मेरी मेरी तुमसे मिलकी अर्मा हुए कर दो कर दो मैंने किया है रात दिन बस तेरा ही इंतजार तेरे बिना आता नहीं इकबल मुझे अफकरा हम दम मेरा मिल गया हम तुम न होगे जुदा हम दम मेरा मिल गया हम तुम न होगे जुदा तुम से मिल के ऐसा लगा तुम से मिल के अर्मा हुए पुरे दिल के है मेरी जाने वफा तेरी मेरी मेरी तेरी इक जान है साथ तेरे रहेंगे सदा अब हम न होगे जुदा झुदा हो शोच कि वाह रत यह गाना गानान। गाने को बहुत मज़ाता जांना गढार हो ये भी बहुत री गाना। तो चलइ अगली गाने की तदव चलते हैं उसके पहले एक में 1987 में एक फिल्म आए थी हिफाज़त अनिल कपूर माधुर दिक्षित उसमें एक SPB का और आश्या जी का गाना था बटाड़ा शायद आपको याद हो दिलन नहीं देना था मगर देना पड़ा तो खेर अगला गाना जो है वो है फिल्म सागर से और ये मेल ड्वेट है जो क मैं चमना का मुजिक तो यही गाते रहो हो मुस्कुराते रहो नाचो रहे सब जुमके गाओ रहे हो गाओ रहे यही काते रहो हो मुस्कुराते रहो नाचो रहे सब जुमके गाओ रहे होगा-र रहे हे है कर दो कर दो जब तलक रात रहे जाम रहे दिल को दीवानगी से काम रहे हो यारे तुझको मेरी यारे की कसम हमसे अब दोस्ति का नाम रहे हो चलो अब जूम के मस्ती में यह गाओ रहे हो युही गाते रहो हो मुस्कुरा ते रहो नाचो रहे सब जूम के गाओ रहे हो गाओ रहे आओ रहे हे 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 हाओ हाओ वे ठुमग्ली की वे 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 कर वे की वे प्यार मिल जाए तो है दुनिया हसी हाँ प्यार जैसा है कोई नहीं प्यार ले जाए जहां जाओं वही हाँ प्यार तुझको मिलेगा यार यही चलो अब जूमके मलियों में यह गाओं रे हाँ आओ रे हो यूही गाते रहो हो मुस्कूराते रहो नाचो रे सब जूमके गाओं रे हो काओं रे आओं रे हो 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 कितनी मस्ती इस गाने में तो आशाय कि हमारी ये रेर जेम्स और जाने अंजाने गाने आप पसंद कर रहे हैं अब हम मेफिल के आखरी गाने के दरफ आया है ये गाना भी कल्ट सॉंग बन गया 1980s की फिल्म अर्जुन सुनी देवल बहुत ही बड़िया फिल्म राहूल रवेल शायद दिरेक्टर है और अमरिश्पुरी हमें उची आवाज में बात करना पसंद नहीं बहुत ही बड़िया फिल्म थी और ये दोस्तों का गाना था तो गीतकार इसके है जावेद अक्तर साब ये गाना है मामा या केरो मामा तो मैं ढूंड रहा था इसके बारे में तो एक्चुली ये पॉर्टुगिस फ्रेज है और ये कार्मेन मिरांडा करके एक सिंगर है जिन्हों ये गाना पॉपिलर किया था वो जिसको क्वेरो क्वेरो पॉर्टुगिस में है मामा और उसका मतलब यह है I want my मामा ऐसा इसका मिनिंग है कहरे इस गाने में ये गाना तो दोस्तों का गाना है बंबई की सड़कों पर है एटीज का लाइफ ये नो कॉलेज गोइंग सन्नी देवल और उनकी दोस्त और इसमें जो तबले का इस्तमाल क्या बात है जैसे वो शोले का चेजिंग सिंग में तबले का आपने सुना होगा similarly बहुत बढ़िया इस्तमाल पंचमदा ने इसमें किया था और ये गाना हम तिनों आपके सामने पेश करेंगे मामया केरो केरो मामा मामया कुम सामने खाया सचमदा पेश जैसी जारा सामने में पे गारा सुना होगा जया ओ़िया देस्तमाल जारा सुना होगा कि बहुत प्लिज्जश प्लिए और रात days मामया आपके सामने इसमें का बिते है कर दो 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 हाँ मुई एठाँ है मुई एब एडिऊ मामाнд याइज के छान वाल दुश्मान को ये बता दो दुश्मन है गोली मारो जीना हो कोई जीना यारो पे सदा जा करो फिदा दुश्मन को ये बता दो दुश्मनी है क्या ममया केरो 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 मामा जब चल पड़े हम तो रुकते नहीं सर जुकाए जो भार जाए वो वो आदमी भी कोई आदमी है क्या दुनिया मन बुरा तो भोली मारो तरके जीना है कोई जीना यारो यारो पे सदा जा करो फिदा दुश्मन को ये बता दो दुश्मनी है क्या ममया केरो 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 मामा ममया केरो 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 मामा केरो केरो के बता दुश्मन दुश्मन इंद की अजयां दुश्मन घर ले जो दिल ने निकाला हमें इन रासतों ने है पाला हमें मुस्कुरा के हम झेलते हैं गम रोके भीते कोई जिन्दगी है क्या दुनिया मन बुरा तो गोली मारो दर के जीना है कोई जीना यारो यारो में सदा जाकरो फिदा दुश्मन को ये पता दो दुश्मनी है क्या मँー याराए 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 located ओंधा याराए याराए हर कहने को बदनाम बर्बाद है लेकिन हमी लोग आजाद है कहने को बदनाम बरबाद है लेकिन हमी लोग आजाद है दिल कहे जिधर चाहन जए उधर हम से पूछोंगे आवारगी है क्या दुम्या माने बूरा तो गोली मारो दर के जीना हो कोई जीना यारो यारो पेसदा, जा करो फिता, दुश्मन को ये बता दो दुश्मनी है क्या करूचारी नङला, बता है करो मा जो मा साइ्त here करो अगना yup करो फजे बता है, जुश्मन को ये करो झेल बता है करो ये लो मा रखू मा जोरी बता है करो फिता है क्या वाद एंग थैंक यू वेरे मच आरडे टॉकिस का ये प्रोग्राम आप सब आये बहुत खुशी हुई थैंक यू वेरे मच इसी तरह हम आपकी सामने अच्छे अच्छे प्रोग्राम लेते आएंगे गुड़नाइट टेक क्यार बाए थैंक यू